वही निगम भिलाई के जोन एक की टीम द्वारा दिल्ली से आई टीम एवं प्रदूशन नियंतरन बोर्ड के साथ सेंग रूप से कारवाही करते हुए सिंगल यूज प्रतिबंधित जिल्ली पन्नी पर कारवाही की गई साथी ट्रेड और गुमास्ता लाइसेंस की प्रतिबंधित प्लाश्टिक मुक्स शहर वदेश बनाने के केंदर सासन के आदेश पर अमल करते हुए निगम भिलाई का अमला भी अपने शहर को प्लाश्टिक मुक्स बनाने के लिए लगतार कारवाईय कर रहा है इसी कड़ी में निगम भिलाई के जोन एक की टीम ने अ देते हैं बताया किंद्र सासर्ण के आदेश पर यह कारभाईयां लगतार जारी है और इसके साथ फूर्टिश्टानों के अनुग्यपतीं लाइशंस और गुमाश्ता लाइशंस की बीजांच की जा रही है जिन प्रती चानों में प्रतिबंदिर प्लाश्टिक पाई जा रहे हैं उन्हें जब्त कर उन पर चलानी कारवाई की जा रही है और किसी भी प्रकार के लाइसेंस ना होने पर भी जुर्माना वसूला जा रहा है आज जोन वन के अंतर गत वार्ड क्रमांग 17 वार्ड क्रमांग 10 अमित प्लास्टिक से और फल ठेला वालों से भगवान की राना जुकान से भारत जर्दा के यहां से और हाड़वेर लाइन से लगभग 10 किलो पोले थीन सिंगल यूइट प्रेदवन्दित पकड़ करके कारवाही की गई टोटल 15 व्यावसाईयों से 38,000 दंडात्मक कारवाही सुल्प वसूल लगया करवाही आगे भी निरंतर जारी रहेगी और एक जुलाई से हमारा पूरा निगम सिंगल यूइट प्रद्बंधित प्लास्टिक के खिलाब कर रहे हैं प्रते एक दिन करते हैं डोर टूर भी जाते हैं और आगे भी जाते रहेंगे क्योंकि यहां केंद्स शरकार का है कि हमें सिंगल यूज प्लास्टिक मुग्ध सहर बनाना है जिससे की प्रदूर्शन रहित रहें फिलाल निगम की हजार कारवाईयों के बाद भी प्रतिष्ठानों और हाट ठेड़ा चलाने वालों के पास से भारी मात्रा में प्रतिबंधित प्लास्टिक मिलना चिंदा का विशे है ऐसे में प्लास्टिक मुक्ष सहर का सपना कैसे सकार हो सकता है यह देखने वाली बात होगी ग्रैंडेसीन न्यूस के लिए भिलाई से संतो शर्मागरीपोर्ट